आप सभी को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। हैप्पी होली। तो ये मेरे घर में सुबह की पूजा होने जा रही है होलिका की। तो ये तभी का क्लिप है। तो सुबह सुबह मेरे पतिदेव ये होली से आग ले आए थे और उनको होली तापनी नहीं थी, इसलिए वो होलिका से आग ला के उन्होंने मुझे दे दी थी और बाकी की पूजा अब मैं करूँगी। और उनको नहीं तापनी है तो इसलिए वो चले गए हैं, वो यहाँ पे नहीं हैं। तो इस तरीके से हम करते हैं पूजा अपने घर पे, होली होलिका से आग ला के और हमारे यहाँ होलिका में आग तापने के लिए जहाँ होली जलती है वहाँ औरतें नहीं जाती हैं। तो इसलिए घर पे ही आती है हमेशा और हम लोग घर पे ही तापते हैं। पहले उसकी अच्छे से पूजा वगैरह होती है। और ये जो उसके ऊपर गन्ने का आगे वाला हिस्सा रखा हुआ है, इसको हमारे यहाँ अगौरा बोलते हैं। तो ये जब, और ये जब देव उठनी एकादशी होती है तो जो पूजा होती है, गन्ने आते हैं तो गन्ने तो का आगे के हिस्सा तोड़ के रख लिया जाता है, उसी में होली की उसी से पूजा होती है मतलब होलिका जलाई जाती है। तो यहाँ पे मैं वही बस पूजा कर रही हूँ। मैंने आचमन करा दिया था, सिंदूर बिंदी लगा दी है, दीपक जला दिया है और कुछ मीठा अर्पण कर रही हूँ। और फूल अच्छा जो कुछ भी हो आपके पास अर्पण कर दीजिए। मेरे पास यहाँ फूल नहीं थे, अक्षत वगैरह मैंने अर्पण कर दी है। और उसके बाद जो जौ बालियाँ वगैरह होती हैं उनके साथ हम फेरे लेंगे, अग्नि के फेरे लेंगे। तो अग्नि हमें सात फेरे लेने हैं। तो जिसको जिसको तापनी होती है होली वही हमारे यहाँ तापता है। मेरे बाबा बता देते हैं पहले से ही कि किसको होली तापनी है इस बार, किसको नहीं तापनी है। तो वैसे ही करते हैं हम लोग। तो यहाँ पे हम सब, हम और मेरी छोटी वाली बेटी और बड़ी वाली, हम तीन लोग हैं। और मेरी बीच वाली बेटी भी नहीं है यहाँ पे और मेरे पतिदेव को भी नहीं तापनी है। तो हम लोगों ने सात सात फेरे लिए होली के और एक एक फेरे में जौ और जो जौ और चने का हो, बाली होती है उसको डालना होता है। और उसके बाद में फिर हम फेरे लेने के बाद हमें धागा नापना होता है, जितनी हमारी लंबाई होती है अंगूठे से लेके पैर हाथ ऊपर कर, हाथ ऊपर करके। और हमको ये प्रार्थना करती करनी होती है भगवान की, हे भगवान जितने भी हमारे शरीर में अवगुण दोष हैं वो सब इस होलिका में जल के समाप्त हो जाएं। मेरे शरीर की, मेरे अंदर की जितनी भी बुराइयां हैं वो सब इस होलिका में जल जाएं और बिल्कुल पॉजिटिव रहूं मैं। भगवान से यही प्रार्थना करते हैं कि सब कुछ अच्छा अच्छा हो। इस बार होली जैसे ताप रहे हैं, इस बार अगली बार और अच्छे से करें। और तो यही यहाँ पर मैं अपनी छोटी वाली बेटी को उठा के लेके आई थी क्योंकि वो सो रही थी, तो भी नींद में है। मैं उसको यहाँ पे उसको धागा नाप रही हूँ।
वही छोटी है क्योंकि उसको ये सब नहीं करना आता है, लेकिन मज़ा उसको बहुत आता है ये सब करने में। और बस होली की, होलिका की पूजन करने के बाद मैंने अपने कान्हा जी को रेडी कर दिया है। कान्हा जी के साथ अब मैं खेलूँगी यहाँ पे होली, क्योंकि सबसे पहले होली अगर होनी है तो हमारे कान्हा जी के साथ होगी। तो यहाँ पे मैं कान्हा जी को ले आई थी और राधा जी, कान्हा जी दोनों लोग हैं। दोनों लोगों को मैंने खूब अच्छे से कलर लगा दिया और खूब इंजॉय किया कान्हा जी के साथ और थोड़ा सा नाच गाना भी किया मैंने अपनी कन्हैया के लिए, अपनी राधा रानी के, अपने कान्हा और अपनी राधा रानी के साथ हम तीनों ने मिलकर खूब होली खेली, खूब उनको रंग लगाया, खूब पिचकारी लगाई और खूब अच्छे से इंजॉय किया। बाहर साइड खूब गाने बज रहे थे तो काफ़ी अच्छा लग रहा था। और बस पूजा वूजा करके मैं कन्हैया जी को अंदर उठा लाई थी, अंदर बैठा दिया है। और फिर मैंने बनाई ठंडाई, क्योंकि सुना है कि आज के दिन कन्हई को ठंडाई का भोग लगता है, तो फिर मैंने बनाई कन ठंडाई और अपने कान्हा जी को भोग लगाया।
बुरा ना मानो होली है। मत मार।
फिर होली खेलने के बाद मैं आ गई किचन में और बनाने लगी खाना। और यहाँ पे मैं खीर बना रही हूँ, बहुत ज़्यादा कुछ नहीं बनाने वाली हूँ आज मैं। सिंपल सा खाना बनाऊँगी, खीर और छोले की सब्ज़ी और कद्दू की सब्ज़ी। कद्दू की सब्ज़ी मेरी सबसे ज़्यादा फेवरेट है, मुझे हर फेस्टिवल में कद्दू की सब्ज़ी चाहिए चाहिए। जैसे कद्दू की सब्ज़ी नहीं बनती है तो मुझको फेस्टिवल का फील ही नहीं आता है, क्योंकि शुरुआत से हम लोग देख रहे हैं, हम लोगों के घर में कद्दू की सब्ज़ी बनती ही है, कोई कोई भी फेस्टिवल हो। और छोले मेरी बड़ी बेटी को बहुत पसंद हैं, छोटी बेटी को बहुत पसंद हैं, तो छोले भी समझ लीजिए हमारे यहाँ कोई भी फेस्टिवल हो और छोले ना बने तो हो ही नहीं सकता, छोले बनने ही हैं। तो ये मैं हमारे यहाँ पे सिंपल सी थाली बनकर रेडी है। तो सबसे पहले लगाया कान्हा जी को भोग और उसके बाद हम सबने मिलकर खाना खाया। और ये गुजिया मैंने पहले से बना के रख ली थी, लेकिन चाशनी बनाने का टाइम नहीं मिला था, तो उसके बाद में मैंने बनाई यहाँ पे चाशनी और अपनी गुजिया रेडी करी। बहुत ही टेस्टी और यम्मी सी गुजिया बन के रेडी हुई थी, आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस बार बाहर के लोग होली खेलने ज़्यादा नहीं आए, लेकिन मैंने अपने कन्हैया जी के साथ खूब इंजॉय किया। I hope आप सबने भी किया हो। तो मेरी तरफ से आप सबको हैप्पी होली।